नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार SWADHYAYSHRI में। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। जितना भी हो सकता है अपने परिवार को सपोर्ट करें। तो हम क्या पढ़ रहे थे, हमारा जो टॉपिक चला हुआ था वो था अव्यय। क्या चला हुआ था? हमारा टॉपिक चला हुआ था अव्यय। अव्यय या अविकारी शब्द, अविकारी, अव्यय या अविकारी शब्द हमारा टॉपिक चला हुआ था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि इसके कितने प्रकार होते हैं। ऐसे शब्द जो लिंग, वचन और कारक के अनुसार अपने रूप को परिवर्तित नहीं करते क्या कहलाते हैं? अव्यय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? अव्यय कहलाते हैं। मैंने आपको बताया था कि इसके कितने प्रकार होते हैं। अव्यय के चार प्रकार होते हैं। कितने प्रकार मैंने आपको बताए थे कि विकारी शब्द या अ सॉरी अविकारी शब्द के कितने प्रकार होते हैं? चार प्रकार होते हैं। कौन कौन से? क्रिया विशेषण अव्यय, संबंध बोधक अव्यय, विस्मयादि बोधक अव्यय और समुच्चय बोधक अव्यय। क्या? समुच्चय बोधक अव्यय। कल हम जो पढ़ रहे थे, हमने लगभग आपका एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया था, क्रिया विशेषण अव्यय। और क्रिया विशेषण अव्यय के कितने प्रकार बताए थे? क्रिया विशेषण अव्यय के भी चार प्रकार बताए थे। क्रिया विशेषण अव्यय, क्रिया विशेषण अव्यय के कितने प्रकार बताए थे? क्रिया विशेषण अव्यय के भी चार प्रकार बताए थे। कौन कौन से? कोई बताएगा? स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय, क्या? स्थानवाचक, कालवाचक, परिणामवाचक और रीतिवाचक। क्या? रीतिवाचक। तो क्रिया विशेषण अव्यय कितने प्रकार बताए थे आपको? चार प्रकार बताए गए थे, जिसमें से हम स्टार्ट कर चुके थे स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। स्थानवाचक, स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय, जिसकी डेफिनेशन मैंने आपको लिखवा दी थी और एग्जाम्पल चले हुए थे। डेफिनेशन में दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूं कि वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो क्रिया के विशेषण की, जो सॉरी वे अविकारी शब्द जो क्रिया की विशेषता बताते हैं, क्रिया के स्थान की विशेषता बताते हैं, क्या कहलाते हैं? स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। दोबारा देखिए, वे अविकारी शब्द जो क्रिया के स्थान की विशेषता बताते हैं। मैंने कहा कि वे अविकारी शब्द जो क्रिया के स्थान की विशेषता बताते हैं क्या कहलाते हैं? वे कहलाते हैं अवि स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। <clears throat> जैसे हम कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, आप लोगों को थोड़ा अच्छे समझ में भी आ जाएगा। राम, राम ऊपर बैठ जाओ, राम ऊपर बैठ जाओ। कहाँ पर बैठ जाओ? राम ऊपर बैठ जाओ। ठीक है, राम ऊपर बैठ जाओ। अब देखना क्या है, बैठना क्या होता है? बैठना है क्रिया, और बैठना क्या है? बैठना है क्रिया। राम क्या है? राम है कर्ता। राम क्या है? कर्ता। अगर मैं कहूँ राम बैठ जाओ, तब भी तो क्रिया हो रही है, तब भी तो हमें पता चल रहा है कि काम हो रहा है। लेकिन मैंने कहा कि वे अविकारी शब्द जो जो क्रिया की विशेषता, क्रिया के स्थान की विशेषता बताते हैं, क्रिया के स्थान की विशेषता बताते हैं, क्या कहलाते हैं? वे कहलाते हैं अविक सॉरी स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। क्या कहलाते हैं? स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। मैंने कहा राम बैठ जाओ, लेकिन मैंने क्या कहा? ऊपर बैठ जाओ। कहाँ बैठ जाओ? ऊपर बैठ जाओ। इसका मतलब है कि मैंने किसी स्थान की बात कर दी कि राम ऊपर बैठ जाओ। कहाँ बैठ जाओ? राम ऊपर बैठ जाओ। इसमें कुछ शब्द आप नोट कर लीजिए, जैसे मैं बोलूँ नीचे, ऊपर, इधर, उधर। कहाँ? नीचे, ऊपर, इधर, उधर, बाहर, भीतर, सामने, ऊपर, नीचे। जैसे कुछ शब्द आते हैं इसमें, जैसे ऊपर क्या होगा? ऊपर, नीचे क्या होगा? ऊपर, नीचे, ऊपर, नीचे, सामने, दाएं, बाएं, आगे, पीछे, आगे पीछे, ठीक है, ऊपर नीचे, आगे पीछे, सामने, बाएं, दाएं, ठीक है। ये शब्द कैसे होते हैं? ये शब्द होते हैं आगे पीछे, क्या आगे पीछे, ये वे शब्द होते हैं आगे पीछे आदि, ठीक है, आदि। ये स्थान के बारे में बात बता रहे हैं। मैंने कहा था कि वे शब्द जो क्रिया के स्थान की विशेषता बताते हैं क्या कहलाते हैं? स्थानवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल और देखते हैं, इससे आप लोगों को कुछ आसान हो जाएगा एग्जाम्पल से। राम ऊपर बैठ जाओ, स्थान कहाँ पर है बैठने का? ऊपर है। कहाँ पर है? ऊपर है। मैं कहाँ जाऊँ? मैं कहाँ जाऊँ? मैं कहाँ जाऊँ? मैं कहाँ जाऊँ? क्या बोला कि मैं कहाँ जाऊँ। तो इसमें क्या है, इसमें आप एक बात देखिए कि मैं कहाँ जाऊँ, स्थान की बात हो रही, कहाँ, कहाँ, किधर, इधर, उधर, ये सब स्थान के बारे में बताते हैं। तो मैंने पूछा है कि मैं जाऊं, अगर मैं बोलूं कि मैं जाऊं तो मैंने काम कर दिया, मैंने पूछ लिया, मेरी क्रिया हो रही है जाने की, लेकिन मैंने कहा कहाँ जाऊं, तो मैंने किसी स्थान विशेष के बारे में आपसे पूछा है कि कोई स्थान बता दीजिए मैं कहाँ जाऊं। तो किसकी बात हो रही है? क्रिया के स्थान की विशेषता बताई जा रही है। क्या? क्रिया के स्थान की विशेषता बताई जा रही है। राम छत पर खड़ा है, राम छत पर खड़ा है। अब एक बात देखिए, राम छत पर खड़ा है, अगर मैं कहूँ राम खड़ा है, राम खड़ा है, क्या कर रहा है? राम खड़ा है। क्या ये क्रिया नहीं है? लेकिन इसमें क्रिया की कोई विशेषता नहीं है, ऐसा कोई शब्द नहीं है, ऐसा कोई अविकारी शब्द नहीं है जो लिंग, वचन और काल के अनुसार अपने परिवर्तित नहीं होता। और दूसरी बात, ये स्थान की विशेषता बता रहा है। किसकी विशेषता?
स्थान की। मैंने कहा राम छत पर खड़ा है, स्थान कहाँ है? छत। कहाँ है? छत। राम छत पर खड़ा है, तो मैंने स्थान के बारे में बताया है। क्या बताया है? राम छत पर खड़ा है। मैंने स्थान की विशेषता आप लोगों को बता दी है, ठीक है। I hope ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये एग्जाम्पल जो कल कुछ रह गया था वो एग्जाम्पल मैं सोच रहा था कि आपको एग्जाम्पल से थोड़ा समझा दूंगा और आप लोगों की समझ में आ जाएगा। आपसे इतना ही आसान पूछा जाएगा, कुछ हार्ड आपसे आपके इसमें नहीं आएगा कि आपसे बहुत ज़्यादा डीपली घुसकर आप लोगों से पूछेगा और समझ में कुछ नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं करेगा। ये बहुत आसानी आसान चीज़ें आपसे पूछेगा। अगर हम बात करते हैं नंबर दो की, क्या? कालवाचक, कालवाचक, कालवाचक क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, ठीक है। अब आप एक बात देखिए, मैंने बताया था कि स्थानवाचक, वो सॉरी मैंने आपको बताया था स्थानवाचक, सॉरी क्रिया विशेषण अव्यय के चार प्रकार मैंने आपको बताए थे, स्थानवाचक, कालवाचक, परिणामवाचक और रीतिवाचक। तो ये क्या हो गए? कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय हो गए। क्या हो गए? कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय होते हैं। क्या? कालवाचक। यहाँ पर क्या होता है? वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द, अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो क्रिया के समय की विशेषता बताते हैं, क्रिया के समय की विशेषता बताते हैं, विशेषता बताते हैं, बताते हैं, क्या कहलाते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। भाई देखिए, कालवाचक जिसका नाम ही काल है अर्थात समय, तो समय की ही तो विशेष, भाई समय क्या करेगा इसमें, जो समय है वो क्रिया के समय की विशेषता बताएगा कि क्रिया किस समय पे हुई थी उसकी विशेषता, आज हुई, कल हुई, प्रातःकाल हुई, दोपहर में हुई, ऐसा कुछ, ठीक है ना, ऐसे कुछ शब्द इसमें आते हैं। जैसे राहुल नित्य टहलता है, या अपना वाला ही एग्जाम्पल राम नित्य टहलता है। क्या करता है? राम नित्य टहलता है, या फिर हम कह सकते हैं प्रतिदिन टहलता है। क्या करता है? प्रतिदिन। राम प्रतिदिन टहलता है, राम प्रतिदिन टहलता है। अब एक बात देखिए, मैंने क्या कहा था कि जो टहलता, राम टहलता तो है लेकिन क्या करता है? प्रतिदिन टहलता है। कैसे टहलता है? प्रतिदिन। राम टहलता तो है लेकिन कैसे टहलता है? प्रतिदिन टहलता है। तो विशेषता क्या? क्रिया की विशेषता है कि वो प्रतिदिन टहलता है। तो मैंने क्या कहा था कि वे अविकारी शब्द जो क्रिया के समय की विशेषता बताते हैं। भाई राम टहलता है, राम टहलता है, लेकिन कैसे टहलता है? प्रतिदिन टहलता है। क्या करता है? प्रतिदिन टहलता है। वर्षा दिन भर होती रही, वर्षा दिन भर, दिन भर होती रही, होती रही। भाई वर्षा दिन भर होती रही। अब एक बात देखिए, वर्षा तो होती रही, वर्षा तो होती रही, लेकिन कैसे होती रही? दिन भर होती रही, पूरे दिन वर्षा चलती रही। कैसे होती रही? वर्षा दिन भर होती रही। क्या करें? वर्षा दिन भर होती रही। भाई वर्षा दिन भर होती रही, क्या करती रही? वर्षा दिन भर होती रही। भाई देखिए, वर्षा का काम है, बारिश का काम है, बरसती रही, होती रही, वर्षा होती रही, लेकिन कैसे होती रही? पूरे दिन होती रही। अर्थात क्रिया के समय की विशेषता बता दी कि हमने ये विशेषता है कि वर्षा दिन भर होती रही, रुकी नहीं बीच में, दिन भर चलती रही। ठीक है, अगर मैं कहूँ राम कल आना, राम कल आना, क्या होगा? राम कल आना, राम कल आना। भाई राम कल आना, मैंने बताया राम आना, लेकिन कल ही आना, मैंने कहा कल आना, मतलब कल आना। मैंने क्रिया के समय की विशेषता बताई। क्या करा मैंने? क्रिया के समय की विशेषता बताई। मैंने कहा राम को कि राम तुम कल आना, राम तुम कल आना। मैंने मैंने कहा, मैं अगर मैं ये भी तो कह सकता था कि राम आना, राम आज आना, आना, राम कल आना, राम दो दिन के बाद आना, मैं ये कह सकता था। लेकिन लेकिन मैंने एक बात कही कि राम कल आना, मैंने क्रिया के समय की विशेषता बताई। अगर मैं कहता राम दो दिन के बाद आना, दो दिन के, तो वो भी क्रिया की विशेषता बताता, वो भी क्रिया के समय की ही विशेषता बताई जाती कि मैंने क्रिया राम को कहा कि राम तुम आना तो, लेकिन कल आना। तो मैंने क्या किया, समय में बांध दिया उसको, मैंने समय की उसको विशेषता दे दी कि आप कल ही आना, क्रिया की विशेषता बता दी। ठीक है, और कल क्या है? ये अविकारी शब्द है जो लिंग वचन, भाई राम कल आना, सीता कल आना, राम कल आना, सीता कल आना, क्या इस पर कोई फर्क पड़ा? भाई ये तो क्रिया है, ये क्रिया है, क्या है? ये तो क्रिया है। लेकिन मैंने कहा अविकारी शब्द राम कल आना तो सीता कल आना, या राम कल आएगा, क्या बोलेंगे? राम कल आएगा। अगर मैं बोलता हूं राम कल आएगा, राम कल आएगा, क्या हुआ? राम कल आएगा। अगर मैं बोलता हूं सीता कल आएगी, सीता कल आएगी। अब एक बात बताइए आप, जैसे ही ये बदला ये बदल गया, ये बदला ये बदल गया, क्रिया बदल गई, लेकिन प्रभाव नहीं पड़ा किस पर? कल पर, जो क्रिया की ही विशेषता को बता रहा है, किसकी? क्रिया की ही विशेषता को बता रहा है, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा, वो जो का त्यों रहा। लिंग वचन और कारक का इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। और विशेषता किसकी बता रही है? ये बता रहा है किसकी आने की विशेषता, मतलब कल आएगी कौन? सीता। तो राम कल आना, ये समझ में आया होगा आप लोगों की।
बच्चों कोशिश तो ऐसी की जाती है कि आप लोगों को आसान से आसान लैंग्वेज में समझाया जा सके, आसान से आसान भाषा में समझाया जा सके। बस आप लोगों की सपोर्ट, आप लोग सपोर्ट करो, थोड़ा थोड़ा सपोर्ट करो दोस्तों, जो आप लोग थोड़ा कम कर रहे हो, थोड़ा अगर सपोर्ट कर दोगे तो सब कुछ बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी से हो जाएगा। हम भी जो चाहते हैं वो कर सक कर पाएंगे। आप लोगों को टीचर, आप लोगों के लिए डिजिटल बोर्ड, सब किसी की सुविधा कर पाएंगे। ठीक है? अगर पढ़ाने में कुछ प्रॉब्लम लग रही है, आपको लगता है कि पढ़ाई में मज़ा नहीं आ रहा है, तो बात अलग है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको पढ़ाई समझ में आ रहा है, अब एक बात बताइए, हम रोज़ इस टीचर से पढ़ने के लिए जाते थे, ठीक है, हम इससे पढ़ते थे। मैं नहीं कहता कि वो बुरा पढ़ाते हैं, लेकिन एक बार कहीं और ट्राई करके तो देखो, क्या पता उनसे ज़्यादा आपको इसका भी समझ में आ जाए। ऐसा कोई टॉपिक इनका भी हो कि ये बहुत आसानी से उसको समझा सकते हैं इनके मुकाबले। मैं ये नहीं कहता कि ये नहीं पढ़ाते, पढ़ाते हैं, लेकिन एक बार जब तक आप चेंज नहीं करोगे कैसा पता चलेगा। थोड़ा देखो, अगर आप लोग नए हो तो एक बार ट्राई करो, दो चार दिन का टाइम दो, देखो, एक एक्सरसाइज तो पूरी पढ़ो कम से कम, तभी तो पता चलेगा कि कुछ समझ में आता है कि नहीं आता। इसलिए थोड़ा <clears throat> सपोर्ट करो। अब हम देखते हैं परिणामवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। क्या देखते हैं? परिणामवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। क्या नंबर तीन पर देखते हैं परिणामवाचक, परिणामवाचक वाचक क्रिया विशेषण, परिणामवाचक क्रिया विशेषण। क्या हुआ? परिणामवाचक क्रिया विशेषण। अब एक बात देखिए, परिणामवाचक क्रिया विशेषण जिसके नाम से ही पता चलता है परिणाम के बारे में बात होगी। किसके? परिणाम के बारे में बात होगी, अर्थात वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जिनसे हमें क्रिया के, किसके? क्रिया के परिणाम का जानकारी होगी। परिणाम मतलब नाप तोल। अब मैं आपको थोड़ा आसान सा बता देता हूँ, ज़्यादा आसान होगा, ठीक है ना। अब वे शब्द होंगे इसमें जिन्हें हम नाप तोल तो सकते हैं लेकिन गिन नहीं सकते, जिन्हें हम नाप तोल तो सकते हैं लेकिन गिन नहीं सकते। क्या नहीं कर सकते? जिन्हें हम गिन नहीं सकते, ठीक है बच्चों, जिन्हें हम गिन नहीं सकते। इनमें वही शब्द आते हैं, वे अविकारी शब्द, वे अविकारी, वे अविकारी शब्द जो क्रिया के, जो क्रिया के परिणाम की जानकारी, परिणाम नापा तोला, मैं लिख देता हूं नापा तोला जा सके, परिणाम की जानकारी देते हैं।
क्या कहलाते हैं? अपरिणामवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। भाई जिन वे परिणाम परिणाम आप बहुत जगह पढ़ चुके पढ़ चुके होंगे, आपने परिणामवाचक विशेषण भी पढ़ा होगा, लेकिन यहाँ पे क्या बात वही है, जहाँ परिणाम होगा इसका मतलब उसे नाप तोल सकते हैं, गिन नहीं सकते। थोड़ा सा डिफरेंस हो जाता है, ज़्यादा कुछ भी नहीं होगा, बस थोड़ा सा डिफरेंस होगा, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इसमें कुछ वर्ड ऐसे आते हैं, थोड़ा, जब मैं अभी बोला थोड़ा, बहुत, केवल, थोड़ा, बहुत, केवल, ठीक है, क्या आएंगे? थोड़ा, बहुत, केवल, अधिक। क्या होगा? थोड़ा, बहुत, केवल, अधिक, कुछ, क्या, कुछ आदि, ऐसे शब्द आते हैं इसमें भाई, जिन्हें हम, इसमें क्या होता है, वहां पे हम क्या करते थे, पाँच किलोग्राम आलू, पाँच किलोग्राम आलू, क्योंकि आलू को हम तोलते हैं, गिनते नहीं हैं। या दस लीटर दूध, दस लीटर दूध, अब दूध को भी हम क्या करते हैं, परिणामवाचक में रखते हैं, क्योंकि हम इसको गिनते नहीं हैं, क्या करते हैं, इसको हम तोलते हैं। तो परिणामवाचक विशेषण में वे वस्तु आती है, वे शब्द आते हैं जो हमें नापने तोलने का एहसास कराते हैं। क्या करते हैं? नापने तोलने का एहसास कराते हैं। क्या कराते हैं? नापने तोलने का एहसास कराते हैं। जैसे अब आप समझ गए ना कि वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो हमें क्रिया के परिणाम की विशेषता बताते हैं। जैसे मैं बहुत घबरा रहा हूँ, मैं बहुत घबरा रहा हूँ। क्या आप लोग बता सकते हो कि कितना घबरा रहा हूँ? बता सकते हो? जो ये बहुत है, क्या आप बता सकते हो जो क्रिया के मैं, मैं घबरा रहा हूँ, घबराना क्या है? घबराना है क्रिया, और रहा है क्या है? सहायक क्रिया। क्या होगा? सहायक क्रिया होती है। जबकि घबराना क्या होता है? क्रिया। और मैं क्या है? सर्वनाम है। क्या है? सर्वनाम है मैं, ठीक है। अब एक बात देखिए, मैंने बताया था कि क्रिया के परिणाम की विशेष, भाई कितना घबरा रहा हूँ, बताइए कितना घबरा रहा हूँ? बहुत घबरा रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ? बहुत घबरा रहा हूँ, मैं बहुत घबरा रहा हूँ। अब बहुत को आप गिन नहीं सकते, एक मन में एक फीलिंग आती है यार बहुत, जैसे बहुत सारा सामान है तुम्हारे पास, तो बहुत सारा सामान है, बहुत सारे बच्चे घूमने जा रहे हैं, तो बहुत सारे को हम तोल सकते हैं, गिन नहीं सकते। ये जो बहुत है हमें एहसास कराता है परिणाम का। किसका? परिणाम का। किसका कराता है? परिणाम का। जैसे रमेश खूब पढ़ता है, रमेश खूब पढ़ता है, रमेश खूब पढ़ता है, क्या करता है? खूब पढ़ता है, रमेश खूब पढ़ता है। वह थोड़ा, वह थोड़ा, वह थोड़ा बोलता है। अब एक बात बताइए, बोलना क्या है? क्रिया। लेकिन कितना बोलता है? थोड़ा बोलता है, कम बोलता है, वह कम बोलता है बोल सकते हो आप इसको, थोड़े की जगह पे आप लिख लीजिए वह कम बोलता है। कितना बोलता है? कम। लेकिन क्या इसको संख्या में बता सकते हो? नहीं, इसको बस एक आंकड़ा होता है कि कम, इतना कम, इतना, इतना, ठीक है ना। इसे हम नाप तोल सकते हैं। रमेश खूब पढ़ता है, क्या करता है? रमेश खूब पढ़ता है। क्या करता है? रमेश खूब पढ़ता है, रमेश खूब पढ़ता है, ठीक है। I hope ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसकी कोई प्रॉब्लम आप लोगों को नहीं रही होगी। अगर कुछ भी है तो आप लोग ऑफलाइन कमेंट करके बता सकते हो। क्या कर सकते हो? ऑफलाइन कमेंट करके बता सकते हो। वे अविकारी शब्द। अब हम देखते हैं नंबर चार पर, हम क्या देखते हैं? रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। बच्चों हम भी चाहते हैं कि आपको एक घंटा पढ़ाए। मैं आपको तीन दिन से कह रहा हूं पिछले कि बच्चों सपोर्ट करो, अगर आप लोग चाहोगे तो एक दिन में एक हज़ार सब्सक्राइबर। क्या है आप लोगों के सामने बताइए? आप लोगों के सामने कुछ है? एक हज़ार सब्सक्राइबर, एक लाख। अगर आप लोग चाहते हो, चाहोगे तो एक दिन में एक लाख सब्सक्राइबर होते हैं लोगों के। कितने? एक दिन में एक लाख। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि पढ़ना नहीं है बस, है ना, पढ़ना नहीं है। पढ़, जहाँ पे पढ़ाई होगी, जहाँ पे आपका फ्यूचर सिक्योर होगा, ध्यान वहाँ पे नहीं, और चीज़ों पे बहुत सपोर्ट कर दोगे। अगर कोई कॉमेडी की वीडियो होगा, वो बोलेगा कि सपोर्ट करोगे बच्चों तो पागल हो जाओगे उसके पीछे, बस एक डेढ़ लाख सब्सक्राइबर दे दोगे उसके ऐसे ही, चलो कर दिया, आज शाम तक ही आप कितने पूरे हो जाएंगे। लेकिन जब आपको कोई पढ़ाता है तो वो पागल है, क्योंकि वो मेहनत कर रहा है आप लोगों के पीछे। वो चाहता है कि वो सपने आप लोगों के स्वरूप पूरे कर सके जो उसने देखे हैं, वो आपके सपने, आपके माँ बाप के सपने पूरे कर सके। लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे बिल्कुल भी। क्या होते हैं एक हज़ार सब्सक्राइबर? अगर आप लोग सपोर्ट करोगे तो एक घंटे में एक लाख एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे कर, कर सकते हो आप। आइए यहाँ पर भाई देखो, हमारा काम है आप लोगों को पढ़ाना, अपना कर्म करना, और उससे पीछे हम बिल्कुल भी नहीं हटेंगे। किसी ने कहा है कि <clears throat> किसी ने पूछा चिड़िया से कि इतना सुंदर घोंसला कैसे बनाया है, तो बोली चिड़िया तिनका तिनका उठाना पड़ता है, अपना कर्म करना पड़ता है, वो हम करते रहेंगे। भाई ज़िंदगी बनाने के लिए ज़िंदगी पर रिस्क लेना पड़ता है दोस्तों। अगर ज़िंदगी बनानी है तो इस ज़िंदगी पर ही रिस्क लेना होता है। मेहनत करोगे तभी कुछ फल मिलेगा, इसका कोई विकल्प नहीं होता।
यूं ही नहीं मिलती मंजिले राही को, यूं ही नहीं मिलती मंजिले राही को, एक जोश दिल में जगाना पड़ता है, एक आग दिल में जगानी पड़ती है। तो किसी ने पूछा चिड़िया से कि इतना सुंदर घोंसला कैसे बनाया है, बोली चिड़िया तिनका तिनका उठाना पड़ता है, हर रोज मरना पड़ता है, हर रोज जाना पड़ता है, तब जाके इतना सुंदर घोंसला बनाना पड़ता है, इतना सुंदर घोंसला बनता है। तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। हम लोग अपना कर्म कर रहे हैं, आप लोगों को पढ़ना है, अच्छे से पढ़ाई करिए, बहुत मेहनत करिए। बस आप लोगों से इतना ही तो चाहिए कि आप लोग सपोर्ट करें। तीन दिन से पिछले मैं आपको ऐसे बोल रहा हूँ, लेकिन आप लोग बिल्कुल नहीं सुन रहे हो। क्या इसे ही परिवार कहते हैं? परिवार का मतलब होता है एक दूसरे का सहारा बनना, सपोर्ट बनना, एक दूसरे का सहारा, एक दूसरे का सपोर्ट, ताकि एक दूसरे का हाथ पकड़ के हम उस मंजिल को पा सके जहां तक हम जाना चाहते हैं। चलो अब देखते हैं हम नंबर चार पर देखते हैं रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। बच्चों एक घंटा पढ़ाना चाहता हूं आप लोगों को। मैं चाहता हूं कि आप लोगों के लिए मैराथन क्लास लेके आऊं। एक घंटा, दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, दस घंटे लगातार मैं आपको यहाँ खड़ा होकर पढ़ाना चाहता हूँ, लेकिन मेरे साथ मजबूरी है, जब तक आप सपोर्ट नहीं करोगे मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। आप लोगों को सपोर्ट तो करनी ही होगी। मैं चाहता हूं कि यहाँ पे खड़ा होकर आपको मैराथन लगाई जाए, आपको दस दस घंटे तक मैं आपको क्लास दे सकूँ। मैं भी चाहता हूं कि यहाँ पे क्वेश्चन आंसर की सीरीज लगाई जाए आप लोगों के लिए। चैप्टर खत्म और क्वेश्चन आंसर, चैप्टर खत्म क्वेश्चन आंसर, चैप्टर खत्म क्वेश्चन आंसर। लेकिन वो तभी होगा जब आप लोग चाहोगे। <coughs> चलो पढ़ाई करते हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय, रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय क्या करते हैं? रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय, रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय। तो वे अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द, अविकारी शब्द, वे अविकारी शब्द जो जो क्रिया की रीति का बोध कराते हैं, क्रिया की रीति का बोध कराते हैं कि क्रिया किस तरह से हुई है, उसकी रीति क्या थी, रीति का बोध कराते हैं। क्या कहलाते हैं? रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय कहलाते हैं। जैसे क्रिया की रीति क्या थी, किस तरीके से, किस ढंग से क्रिया हुई है, कुल मिला के देसी भाषा में बोलते हैं किस ढंग से हुई है, उसकी रीति क्या थी। ठीक है, इसमें कुछ शब्द आते हैं जैसे कदाचित, जैसे कदाचित क्या होगा? कदाचित क्या होगा? कदाचित। दूसरा होगा आपका अचानक, क्या होगा? अचानक।
शीघ्रता, कदाचित, अचानक, शीघ्रता, क्या होगा? कदाचित, अचानक, शीघ्रता, शीघ्रता, कभी कभी, कभी कभी, क्या होगा? कभी कभी। ऐसे शब्द आते हैं इसमें आदि, ये शब्द आते हैं इसमें। आपकी पहचान के लिए मैं आपको बता रहा हूं कि कुछ ऐसे शब्द इसमें आते हैं, अचानक, कदाचित, शीघ्रता, कभी कभी, ये सभी, ये सभी शब्द कहाँ पे आते हैं? क्रिया, रीतिवाचक क्रिया विशेषण अव्यय में आते हैं। जैसे राम शीघ्रता से, राम शीघ्रता से चला गया, राम शीघ्रता से चला गया। भाई जाने की क्रिया क्या थी, जाने की क्रिया क्या थी, रीति क्या थी? राम चला गया, लेकिन किस तरीके से गया, किस रीति से गया? बहुत शीघ्रता से चला गया। क्या रीति थी उसकी, उसका ढंग क्या था? शीघ्रता से जाने का ढंग था। कैसा था? शीघ्रता से जाने का ढंग था। तो राम का जो ढंग था जाने का वो क्या था? शीघ्रता था। तो उसकी रीति क्या थी, क्रिया को करने की उसकी रीति क्या थी? वो थी शीघ्रता। उसने बहुत जल्दबाजी की। कैसी की उसने? बहुत जल्दबाजी की। तो उसमें देखते हैं, राम शीघ्रता से चला गया, राम शीघ्रता से चला गया। ठीक है, अब देखते हैं हम, हवा धीरे धीरे बहती है, हवा धीरे धीरे बहती है। कैसी बहती है? धीरे धीरे बहती है, धीरे धीरे बहती है। और हवा धीरे धीरे बहती है। भाई हवा बहती है, हवा के बहने का तरीका क्या है, हवा के बहने की रीति क्या है, हवा के बहने का ढंग क्या है, कैसा ढंग है? बहुत धीरे धीरे बहती है, हवा धीरे धीरे बहती है। कितना आसान हो गया ना। अगर आप इस तरीके से पढ़ने की कोशिश करोगे, भाई इस रीति का मतलब क्या है? भाई जैसे आपके घर में रीति रिवाज होते हैं, क्या होते हैं? रीति रिवाज होते हैं। ऐसे ही क्रिया को रीति, क्रिया को करने का तरीका किस प्रकार का था, क्रिया को करने की ढंग क्या था। भाई हवा बहती है, कैसे बहती है? धीरे धीरे बहती है। भाई हवा धीरे, हवा के बहने के तरीके तो कई हैं। भाई हवा तेज बह सकती है, धीरे बह सकती है, बिल्कुल शांत नहीं बहेगी। लेकिन यहाँ कैसे बहती है, हवा को बहने का ढंग क्या है, तरीका क्या है, क्या है? हवा धीरे धीरे बहती है। कैसे बहती है? हवा धीरे धीरे बहती है। राम शीघ्रता से चला गया। कैसे, कैसे चला गया? शीघ्रता से गया। भाई राम धीरे धीरे भी तो जा सकता था ऐसे, लेकिन वो बहुत तेजी से निकल गया, जल्दी करके निकल गया। शेर अचानक आ गया, शेर अचानक आ गया, शेर अचानक आ गया।
भाई शेर आया, कैसे आया? शेर आ गया, लेकिन शेर के आने का तरीका क्या था? शेर आया अचानक से और डरा दिया। क्या किया? डरा दिया। ठीक है, अब देखिए शेर अचानक आ गया। शेर कैसे आया? शेर के आने का तरीका क्या था? शेर के आने का तरीका क्या था? शेर के आने का तरीका है, ढंग है, उसकी रीति है। कैसे? अचानक। कैसे अचानक आ गया। कैसे आ गया? शेर जो है वो अचानक आ गया। कैसे आ गया? शेर अचानक आ गया। भाई बालक तेज दौड़ता है। कैसे दौड़ता है? बालक दौड़ता है, बालक, बालक तेज दौड़ता है, तेज दौड़ता है बालक। एक मिनट बच्चों, बालक तेज दौड़ता है, बालक तेज दौड़ता है। बालक कैसे दौड़ता है? भाई मैंने आपको बताया बालक घोड़ा तेज दौड़ता है। मैंने आपको बताया था कि क्या होता है, क्रिया विशेषण अव्यय होते हैं, ये उसी के तो प्रकार है। अगर आपको अंदर जाके पूछेगा तो फिर वो पूछेगा ना भाई घोड़ा तेज दौड़ता है, घोड़ा कैसे दौड़ता है? तेज दौड़ता है, तो क्रिया की विशेषता बताता है, अर्थात ये क्रिया विशेषण अव्यय है, है तो ये भी क्रिया विशेषण अव्यय ही। भाई बालक तेज दौड़ता है नहीं दिया ऑप्शन में, आपको ऑप्शन में सिर्फ क्रिया विशेषण अव्यय दिया तो क्या लगाओगे? ये अंदर के ऑप्शन नहीं खोल के दिए, रीतिवाचक, रीतिवाचक नहीं तो क्रिया विशेषण हो गया। लेकिन जब वो पूछेगा क्रिया विशेषण अव्यय ने देकर वो ऑप्शन में रीतिवाचक देगा, क्रिया विशेषण नहीं दिया रीतिवाचक देगा, दोनों में से देगा एक ही, कोई बहस नहीं करेगा कि दोनों देगा, एक ही देगा, ठीक है। तो बालक दौड़ता है, बालक कैसे दौड़ता है, उसके दौड़ने का ढंग कैसा है? तेज है। कैसा है? तेज है। उसकी रीति कैसी है? वो तेज है। I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी, आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो लाइक करिए, शेयर करिए और अपने परिवार को बड़ा करिए ताकि हम लोग लाइव आ सके और आप लोगों को ये जो आधे घंटे की क्लास होती है ये एक घंटे तक दे सके, यहाँ तक कि मैराथन लगा सके। अगर अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अपने परिवार को बड़ा करिए और दोस्तों तक पहुँचाइए इस वीडियो को। धन्यवाद।